Hi everyone, this is Garima and welcome to my channel little garden. आज हम dianthus के फूलों के बारे में बात करेंगे और जैसा कि आपको पता है कि विंटर में फ्लावरिंग करने वाला ये एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावर होता है, जिसे अगर आप सितंबर अक्टूबर के बाद लगाते हैं, यानी कि या तो नवंबर के फर्स्ट वीक में या फिर अक्टूबर के मिड में लगभग लगाएंगे जब बारिश ख़त्म हो चुकी रहती है, तो ये काफ़ी बढ़िया फ्लावरिंग जून तक करता है कई बार। dianthus के पौधे को उगाते समय और थोड़ा सा उसकी जो ग्रोइंग स्टेज होता है वहाँ आपको ध्यान रखना है। एक बार फूल लगने के बाद ये पौधा बहुत ही लो मेंटेनेंस पौधा होता है। तीन तरीक़ों से आप dianthus के पौधे को लगा सकते हैं, बीज से, कटिंग से या फिर नर्सरी से पौधा लाके। मेरे पास यहाँ बीज है तो मैं बीज से इन्हें उगा रही हूँ। dianthus उगाते वक्त आपको हमेशा ध्यान रखना है कि हमेशा सॉइल वेल ड्रेन्ड होना चाहिए और बरसात ख़त्म होने पर ही आपको इसे लगाना शुरू करना है, वरना आपका पूरा पौधा ख़राब हो जाएगा और बीज भी ख़राब हो जाएंगे। सीड्स को मैंने इन बड़े गमलों में लगाया है, उसके बाद मैं इन्हें इन छोटे गमलों में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। ऐसा करने का रीज़न ये है कि बड़े गमलों में जर्मिनेशन अच्छा होता है क्योंकि इसमें नमी ज़्यादा समय तक टिकी रहती है, लेकिन एक बार जर्मिनेशन हो जाए तो बड़े गमलों में जो पानी है ज़्यादा समय तक रहने के कारण ये dianthus के पौधे काफ़ी जल्दी ख़राब हो जाते हैं। इसलिए इन छोटे-छोटे पौधों को मैं छोटे-छोटे कप्स में डाल दूँगी जिसमें ड्रेनेज काफ़ी अच्छे तरीके से हो सके। सॉइल वेल ड्रेन तो होनी ही चाहिए, साथ ही साथ ये जो सॉइल है इसका पीएच जो होता है वो भी सात से ज़्यादा हो, मतलब सॉइल जो है थोड़ी सी बेस वाली सॉइल होनी चाहिए या क्षारीय मिट्टी जिसे कहते हैं वैसी होनी चाहिए। अगर आपकी मिट्टी में बहुत ज़्यादा खाद डली हुई है या बहुत ही अम्लीय मिट्टी है जिसका पीएच कम है तो आपको कुछ ही दिनों में दिखाई देने लगेगा कि पौधा बहुत जल्दी मुरझा के मरने लगा है, उसकी जड़ें गलने लगी हैं और पौधे में अच्छी ग्रोथ नहीं हो रही है। तो ये सारे संकेत हैं कि आपको इस मिट्टी को कैसे भी करके ज़्यादा बेस वाली मिट्टी बनानी है, जिसके लिए मैं आपको आइडिया वीडियो के आखिर में बताऊंगी, तो वीडियो के आखिर तक बने रहिए। dianthus ज़्यादातर शुष्क ठंडी पहाड़ियों में उगता है जहां बरसात कम होती है। ऐसे में अगर आप इसे बरसात के मौसम में उगाते हैं तो आप देखेंगे कि आपका पौधा जल्दी ही ख़राब हो जाएगा, बल्कि ठंड आने पर जब आप इन्हें उगाएंगे तो इसमें बहुत ही अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। और आप देख सकते हैं मैंने इसे खाद पर उगा रखा था क्योंकि मेरे पास कोई और मिट्टी नहीं थी, तो खाद पे उगाने के कारण ये जो मिट्टी है इसका पीएच काफ़ी कम हो जाता है। इस कारण मैंने यहाँ चौक के छोटे-छोटे टुकड़े डाल रखे हैं। चौक का जो टुकड़ा होता है वो मिट्टी के पीएच को बढ़ाता है और इसमें dianthus ज़्यादा अच्छे से उग पाते हैं। तो ये एक बहुत ही बेहतरीन तरीका है कि आप चौक ऐड कर सकते हैं या चाहे तो आप थोड़ा चूना ऐड कर सकते हैं जो खाने का चूना होता है, पर इसको आपको बहुत ज़्यादा मात्रा में ऐड नहीं करना है, थोड़ा सा ही डालना है। इससे आप देखेंगे कि आपका dianthus का जो पौधा है वो ज़्यादा अच्छे से बढ़ेगा।
या फिर आप जो येलो मिट्टी होती है, जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, जो वो चिकनी येलो मिट्टी होती है, उसमें थोड़ा सा परलाइट या थोड़ा सा वर्मी compost और उसमें राइस हस्क यानी कि धान का जो छिलका होता है वो मिला सकते हैं। कुछ और चीज़ें मिट्टी में मिलाते हैं जिससे उसकी जो पोषक तत्व हैं वो बढ़ जाते हैं और आपका पौधा बहुत अच्छे से ग्रो करता है। उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बना रखी है, आप चाहे तो मेरे चैनल पे जाके उसे देख सकते हैं कि मिट्टी कैसे बनानी है। और ये मिट्टी लगभग हर तरह के पौधों में काम आती है, सिवाय कैक्टस के, सैकुलेंट्स के और लोटस के। हर तरह के विंटर फ्लावर्स में या फ्रूट्स में उस तरह की मिट्टी का उपयोग कर सकते हैं। जैसे जैसे आपका प्लांट बड़ा होने लगेगा, आप चाहें तो जब उसमें नए नए जो पत्ते आते हैं ऊपर की तरफ उन्हें Pinch कर सकते हैं। Pinch करने पर क्या होगा, आपके पौधे से बहुत सारे नए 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 शूट्स निकलेंगे और ये शूट्स आपके पौधे को और ज़्यादा घना बनाएगा और उसमें खूब सारे फूल आएंगे। एक कारण ये भी है कि आपको बरसात के समय इस पौधे को नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इस पौधे को ह्यूमिडिटी बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है। तो अगर आप इसे सितंबर के पहले लगाते हैं तो एयर में ह्यूमिडिटी होती है और आप इसे कितना भी सेव करने की कोशिश करेंगे, आप देखेंगे कि पौधा धीरे धीरे सूख कर मर जाएगा और हेल्दी नहीं रहेगा। और इस दौरान अगर आप पौधे को कितना भी केयर करेंगे ना, ये पौधा बिल्कुल नहीं बढ़ेगा, बिल्कुल फ्लावरिंग नहीं करेगा। इवन ये समर की ड्राइनेस बर्दाश्त कर सकता है पर ह्यूमिडिटी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता। इस कारण बरसात में जब भी आप इसे उगाते हैं या गलत मौसम में इसे उगाते हैं, आपका पौधा मर जाता है और लगता है कि कहाँ कमी रह गई। तो ये चीज़ आप बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे कि इस पौधे को बरसात में तो बिल्कुल नहीं लगाना है। अगर बरसात एक्सटेंड होता है तो आप ठंड आने का वेट कीजिए, शुष्क मौसम के आने का वेट कीजिए, तब आपका पौधा बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। इवन मिट्टी में थोड़ा बहुत पीएच कम भी हो तब भी ये ग्रो करेगा, लेकिन ह्यूमिडिटी नहीं होनी चाहिए। तो शुष्क मौसम का आप बहुत ज़्यादा ख्याल रखेंगे, उसी मौसम में ही उगाएंगे जिस मौसम में हवा में ह्यूमिडिटी ना हो। इसके अलावा ये पौधा ज़्यादा कुछ केयर नहीं मांगता। थर्टी डेज़ में एक बार आप चाहे तो इसमें compost या फिर बायोवीटा जैसा कुछ माइक्रो न्यूट्रिएंट ऐड कर सकते हैं जो ज़्यादा बेनिफिशियल है। वैसे मिट्टी बनाते वक्त हमने हर चीज़ ऐड कर रखी होती है, इसलिए उसके बाद यूजुअली मैं कुछ ज़्यादा ऐड करती नहीं हूँ। और लास्ट टाइम जब मैंने इसे उगाया था तो लगभग अप्रैल मई तक इसमें फ्लावरिंग हुई थी, पर जैसे ही बरसात आने लगा, हवा में ह्यूमिडिटी हुई, पूरा पौधा मर गया। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, बाय।